नमस्ते डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका PT education चैनल पे। मैं हूं Gaurav Chopra और आज मैं एक और अद्भुत सेशन आप सभी के लिए लेकर आ गया हूं। तो हम बात करने वाले WEEKLY BUSINESS अपडेट्स के बारे में। तो दुनिया की कंपनीज के डेवलपमेंट्स एंड अपडेट्स क्या-क्या निकल के आ रहे हैं, तरह-तरह के strategic partnerships, mergers and acquisitions and companies के लेटेस्ट क्वार्टरली अर्निंग्स यानी उनके परफॉर्मेंसेस के नंबर्स किस प्रकार से निकल के आ रहे हैं, ये सभी चीजों के बारे में हम आज के सेशन में चर्चा करने वाले हैं। तो आप आते आते इस सेशन को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए सेशन की तरफ आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला अपडेट यहाँ पे बिटकॉइन को निकल के आ रहा है। तो हाल ही में बिटकॉइन ने $44,000 का मार्क छू चुका है। इनफैक्ट ये उसका सबसे रिकॉर्ड हाई मार्क निकल के आ रहा है। जब से एलॉन मस्क के बिटकॉइन में इन्वेस्टमेंट की खबर आई है, लोगों में इसको लेके काफी कॉन्फिडेंस उभर कर निकल के आया है। इलॉन मस्क ने करीब 1.5 बिलियन डॉलर्स बिटकॉइन में इन्वेस्ट किए, जिससे कि एक बिटकॉइन डॉलर के मुकाबले करीब 17% से बढ़ गया। एंड साथ में ये भी अनाउंस किया कि वो bitcoin as a mode of payment भी एक्सेप्ट करेगा, यानी जो लोग टेस्ला की कार्स को परचेस करने आए गए, those can actually pay through bitcoins as well. तो सोचिए एक बिटकॉइन दो और टेस्ला कार घर ले जाओ, ऐसा अब कुछ सीन होने वाला है। अब दुनिया का one of the richest man अगर ऐसे क्रिप्टो करेंसी में निवेश कर रहा है तो जाहिर सी बात है लोग इसे नजरअंदाज तो नहीं करने वाले। So essentially there was a buying spree among the investors due to the investments made by one of the richest man on this planet. By the way, Bitcoin originally mining करके ही आते हैं, यानी कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स को सॉल्व करके, एल्गोरिदम्स को सॉल्व करके इन माइनर्स को बिटकॉइन एज अ रिवॉर्ड मिलता है। एंड इन सभी प्रोसेस में बहुत फास्ट और सुपर एडवांस्ड कंप्यूटर्स का इस्तेमाल किया जाता है। एंड बाय द वे इसे बिजली बहुत लगती है, तो दुनिया में जितनी भी बिजली का उपभोग किया जाता है उसमें से 0.56% तो बिटकॉइन के माइनर्स बिटकॉइन को माइन करने में ही लगा देते हैं। आप बात समझ रहे हो? 0.5% of the total electricity consumed across the globe goes to Bitcoin mining. तो ये कुछ ऐसा ट्रेंड निकल के आ रहा है बिटकॉइन के प्राइसेस का। तो यहाँ पे इलॉन मस्क का अनाउंसमेंट आया था, तो जैसे कि आप यहाँ पे ये देख सकते हो, ये इतना उछाल देखने मिला है। अगला अपडेट यहाँ पे क्रूड ऑयल को निकल के आ रहा है। तो क्रूड ऑयल की कीमतों में काफी बढ़ोतरी देखने मिली है। इसका मेजर कारण ये निकल के आ रहा है कि सऊदी अरेबिया, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा ऑयल प्रोड्यूसर माना जाता है, उसने अनाउंस किया कि वो अपना ऑयल आउटपुट कम कर देगा। एंड इसके अलावा चाइना की तरफ से भी काफी डिमांड ऑयल को निकल के आ रही है। तो इन सभी के चलते ऑब्वियसली ऑयल की प्राइसेस तो बढ़नी है, क्योंकि अगर ऑयल का सप्लाई कम किया जा रहा है एंड उसकी डिमांड बढ़ रही है मार्केट में, तो प्राइसेस तो ऊपर उठने ही है। अब ध्यान रखिए, पिछले साल जब कोविड निकला था तो क्रूड ऑयल की इसने बहुत बेकार हालत कर दी थी। इनफैक्ट प्राइसेस की बीस डॉलर के करीब क्रूड ऑयल के प्राइसेस आ गए थे, जो कि अपने सबसे निचले स्तर पर है। और अभी ये सिक्सटी डॉलर्स प्रति बैरल के प्राइस पॉइंट पे ट्रेड हो रहा है। तो ये काफी बड़ी बढ़ोतरी हमें ऑयल के प्राइसेस में देखने को मिली है। अगला अपडेट कुआशू को निकल के आ रहा है। तो कुआशू बेसिकली एक चाइनीज वीडियो शेयरिंग ऐप है जो कि टिकटॉक का कॉम्पिटिटर है।
तो इसका आईपीओ हाल ही में निकला था and it was actually successful in raising 5.4 billion dollars, which is the biggest stock market flotation in the tech industry since Uber. And तब भी से ये स्टॉक काफी उठ के आया है, करीब 160% ये अपने पहले ही दिन पे चढ़ा था। तो ये एसेंशियली टिकटॉक का राइवल है, लेकिन ये लाइव स्ट्रीमिंग का भी ऑप्शन दे देता है अपने यूजर्स को, जिसके चलते ये बहुत मशहूर बना है। सो कंपनी का कहना है कि करीब 300 मिलियन से अधिक एक्टिव यूजर्स डेली उनके ऐप पे पाए जा रहे हैं, who actually spent on an average 86 minutes or more on the app, जो कि काफी अच्छा यूजर बेस माना जाता है। तो ये ऐप चाइना में काफी मशहूर है, specially tier 2 and tier 3 cities में, ठीक है। अब अगर वीडियो शेयरिंग ऐप की बात हो ही रही है तो टिकटॉक की रिव्यूइंग अब बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा की जाने वाली है, wherein the administration will review whether the app is a serious threat to a national security or not. तो जिन लोगों को नहीं पता है, ट्रंप की सरकार के दौरान टिकटॉक को बैन किया जाने वाला था। In fact the sale of the TikTok to American giants were under the review, लेकिन ये अभी इनडेफिनेटली होल्ड पे रख दिया है इसका सेल। तो हाल ही में टिकटॉक ने जॉइंट मोशन फाइल कर दिया है, जहां पे कंपनी दरख्वास्त कर रही है कि उसके सस्पेंशन का ऑर्डर वापस ले लिया जाए, उसे अमेरिका में इंडिपेंडेंटली ऑपरेट किया दिया जाए। वेल, ये अभी वक्त ही बताएगा कि ये आगे बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन इसको लेके क्या सामने निकल कर आती है। अगला अपडेट हुआवाई को निकल के आ रहा है। तो हुआवाई जो चाइनीज नेटवर्क इक्विपमेंट मेकर है, they have actually filed a new legal challenge to the American government's designation of it as a national security threat. तो ये फाइलिंग अमेरिका के फेडरल कम्युनिकेशंस कमीशन, जिसे एफसीसी भी कहा जाता है, उसके खिलाफ की जा रही है। सो, मैं आपको इसका बैकग्राउंड दे देता हूँ। पिछले साल जून के महीने में एफसीसी ने हुआवाई और ZTE को नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट घोषित कर लिया था, wherein a declaration was made barring US firms from tapping an 8.3 billion dollars government fund to purchase equipment from the companies. अब हुआवाई के पिटिशन पे एफसीसी ने कुछ कमेंट तो दिया नहीं है, लेकिन दिसंबर के महीने में, लास्ट ईयर के दिसंबर के महीने में एफसीसी की तरफ से रिप एंड रिप्लेस इक्विपमेंट का रूल सामने निकल कर आया है, जिसमें कि वो सारे इक्विपमेंट्स तबाह कर दिए जाए एंड नए वापस इंस्टॉल किए जाए। For this it actually created a reimbursement program for that effort, and US lawmakers in December 2020 approved 1.9 billion dollars to fund this program. अब हुआवाई को यूएस में ऑथराइजेशन मिला हुआ है अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए करीब 20 साल के लिए। अब क्योंकि ये टिफ दोनों के बीच में चल रहा है तो आगे अब यूएस का कानून ही डिसाइड करेगा कि क्या होगा। अगला अपडेट यहाँ पे मर्स्क को निकल के आ रहा है, जो कि दुनिया की सबसे बड़ी शिपिंग कंपनी है। The company has been the largest container shipping line and vessel operator in the world since 1996। तो इस कंपनी के हाल ही में क्वार्टरली रिजल्ट सामने निकल कर आए, जिसमें कि रेवेन्यूज करीब 16% से बढ़े, close to 11.3 billion dollars. And अगर हम कंपनी के एबिटा की बात करें, earnings before interest, tax, depreciation and amortization, तो ये पिछले साल के क्वार्टर से करीब 85% से बढ़े हैं, जो कि बहुत ज्यादा है।
तो इसका ऑफकोर्स सीधा सीधा शिपिंग कॉस्ट को निकल के आ रहा है। कंपनी ने शिपिंग कॉस्ट बढ़ा दी थी एंड इसका सीधा असर अर्निंग्स पे आया है। So freight prices jumped during the revival in the global demand for imports last year, and also the shortage of empty containers to ship them in were among the major reasons company had a skyrocketing earnings in the recent quarter. अगला अपडेट यहाँ पे सॉफ्ट बैंक को निकल के आ रहा है। तो सॉफ्ट बैंक का जो विजन फंड है, जो काफी कंपनीज में इन्वेस्ट करता है, उनका overall quarterly net profit 11.1 billion dollars तक निकल के आया है। तो इस कंपनी को नैस्डैक वेल से भी डब किया जाता है because of its huge trades in the derivative markets. तो इनके पोर्टफोलियो में जो टेक फर्म्स है, ऊबर, डोरडैश वगैरह जैसे कंपनीज जिनकी प्राइसेस स्टॉक मार्केट में काफी उठ के आई है, इनके कारण कंपनी को काफी मुनाफा हुआ है। तो सॉफ्ट बैंक की शेयर प्राइस में भी काफी उछाल देखने मिला था, करीब 240% का इजाफा देखने मिला था। अगला अपडेट यहाँ पे ऊबर को निकल के आ रहा है। तो ऊबर का नेट लॉस करीब 6.78 बिलियन डॉलर्स का निकल के आया है। ऊबर ईट्स के प्रॉफिट्स में भले ही हमने बढ़ोतरी देखी हो लॉकडाउन के चलते, but it wasn't really enough to offset the sharp drop in the revenues from its ride hailing service. खैर 6.78 बिलियन डॉलर्स तो कम ही है अगर हम पिछले साल के मुकाबले 8.5 बिलियन डॉलर्स के लॉस के बारे में बात करें तो। अगला अपडेट यहाँ पे ओकाडो को निकल के आ रहा है। तो ओकाडो ग्रुप जो कि British online grocer and technology group है, उनकी तरफ से हाल ही में रीसेंट क्वार्टर्स के नंबर सामने निकल कर आए हैं। So the company reported 69% increase in 2019 and 2020 core earnings. अब ये अर्निंग्स ऑब्वियसली कोविड नाइनटीन पेंडेमिक के चलते बना है। The pandemic generated huge demand for home delivery. तो कंपनी की एबिटा अर्निंग्स करीब हंड्रेड मिलियन डॉलर्स तक निकल के आई है। एबिटा मतलब earnings before interest, tax, depreciation and amortization, जो कि काफी अच्छा नंबर निकला है अगर हम पिछले सालों के मुकाबले अर्निंग्स की बात करें तो। अगला अपडेट यहाँ पे हाइनन कैन की तरफ से निकल के आ रहा है। तो हाइनन कैन ने हाल ही में 8000 लोगों को अपने जॉब से निकाल दिया है, which is close to 10% of its workforce. ये इसीलिए हुआ क्योंकि उनके सेल्स में गिरावट आई है लॉकडाउन के चलते, which essentially put this company to an annual loss. तो अगर हम ब्रिटेन बियर सेल्स की बात करें तो it actually stoop down to 56% and ये कंपनी को काफी बड़ा झटका लगा है। So essentially the company urged the government to remove restrictions on what and when pubs and bars can serve the customers when the current lockdown eases, or else thousands of pubs will be forced to close. अगला अपडेट यहाँ पे वेल को निकल के आ रहा है। तो Vale has actually agreed to pay seven billion dollars to the Brazilian state of Minas Gerais in compensation of the collapse of the dam Brumadinho के नाम से, जो कि दो साल पहले हुआ था, which actually killed 270 people. So the dam held iron ore waste from one of the Brazilian companies mine. तो ये सेटलमेंट बेसिकली लैटिन अमेरिका का सबसे बड़ा सेटलमेंट माना जा रहा है। आखिरी अपडेट यहाँ पे जेडी स्पोर्ट्स को निकल के आ रहा है। So JD Sports, which is a British retailer, Actually plans to open a new distribution centre in European Union. अब ये जो यूरोपियन यूनियन में खुलना है वो बेसिकली ब्रेक्सिट के चलते ही खुलना है, बिकॉज ब्रेक्सिट ने काफी कंपनीज को मुनाफा तो दिया ही, लेकिन काफी चीजों में वो पीछे भी रह गया। तो अगर हम एंड्रू बेली की बात करें, who is the governor of the Bank of England, he is under the impression that there were very less arrangements for the Britain's financial services, unrealistic, dangerous and inconsistent with practice. तो अभी भी नेगोशिएशन चल रहा है ब्रिटेन और यूरोप के बीच में, आगे देखते कि ये कैसे निकल के आता है। आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। होप आपको ये सेशन इंटरेस्टिंग लगा होगा। कौन सा अपडेट, कौन सा न्यूज़ आपको स्ट्राइकिंग लगा मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। So if you like this video, make sure you hit that like button, share this video with your like minded friends, colleagues, और अगर आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो उसे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। वेल, रैप अप करने से पहले let me remind you, we are happy to welcome you to the best course on learning about economy starting 8th of the next month. Very affordable premium current affairs are available on YouTube and PD website. An excellent annual GK compilation 2020 is ready. Buy now from the bookstore. ठीक है? So we now come to an end to this session. Here are some useful resources for you from PD family. Make use of these. उम्मीद करता हूँ ये सेशन आपको पसंद आया होगा। नमस्ते, जय हिंद।